येशु शांदी देने वाला है येशु की व्यानी येशु का वजन माने इश्वर है हम लोगोंने सुना है आदी में सब्द दा सब्द इश्वर के साथ था और सब्द इश्वर था वजन में कुछ ताकत है बचो वजन में कुछ शक्ति है बजन सुनते समय पवित्राट मां अमार अंदर आज जाएगा प्रेडि चरिद में अध्याई 10 वाक्य संग्य 44 पेत्रुस बोल रहा दा, पेत्रुस बोली रहा दा ताकि सुनने वाले को पर सब पवित्राट मां आगया वो चाहे कोई भी जात वाला हो, कोई भी धरम वाला हो, वो पा भी हो, दार्मी हो, कोई भी हो या येश्व को पत्तर मारा क्यों ना हो, या बाइबल फांड के उसको जलाया क्यों ना हो, कोई भी हो येश्वर की वानी सुनने से येश्वर के वचन सुनने से पवित्राथमा हमार अंदर आएगा हालेलूया पेतरुस बोली रहादा सुनने वाले को पर पवित्राथमा आगिया इसलिए हम एक की दिन्दे हमें ज़्याद समय नहीं है देखो एक वचन से प्रभो हमें मन परिवर्तन करेगा हालेलूया अब लोग बेटी है एक की वचन अब लोग योद का रिटीर कतम करके आ रहे गया और इतना जल्दी पोज़ गया देखो एक की वचन से हमारा मन परिवर्तन करेगा प्रभो हमारा सारा नष्ट प्रबो अमें पूरा करके देएगा जो कोया है अमें पाएगा एक ही वचन ये सारा दुनिया प्रबो ने वचन से बनाया है वचन से पहला कुछ भी नहीं दा ये दर्ती में ना आगाश ना पृत्यू ना धरिया, समुदर ना पहाड ना जानवर, ना मनुश्य कुछ भी नहीं दा लेकिन प्रबो ने अपने एक लवते पृत्र और पवित्रात्मा से मिलकर ये दर्ती में सब कुछ बना दिया अपने वजन से अपने शब्द से हलेलूया वचन में इतना ताकत है ये नहीं समझना आज एकी दिन ने यहाँ पर ज्यादा समय नहीं है एकी दिन में एकी दिवस में मैं तुमारा सारा अभिशाब को तुमसे में दूर करेगा इसलिए बाई बेनों हम यहाँ बढ़के काली सिप सुनना है इरेमिया का गरंद में अध्याई तेवी स्वाक्य संग्या उंतीस चैप्टर ट्वंडिथरी वेर्ड्स ट्वंडिन नयन इरेला पड़के दुए इरेमिया का गरंद में आध्याई तेवी स्वाक्यशंग्या उंतीस 2329 जरमिया 2329 पड़िये मेरी वानी अगनी जैसी है और मेरी वानी चतान को तुकड़ा तुकड़ा करने वाला हतोड़ा जैसा है चतान को कैसे तुकड़ा करता है हतोड़ा से बहुत बड़ा बड़ा अथोड़ा जैसा बोलो बोलो मेरी वानी अगनी जैसी है मेरी वानी अगनी जैसी है अगनी जैसी है मेरा वजन आग की तरह आग जला डालूगा जो गंदगी अमारे उपरे सब जला डालूगा यही वानी से मेरी वानी अगनी जैसी है और आगे वा उस हतोडे की तरह है जो चटन को टुकडे कार देता है यही वानी आगनी जैसी है और चटन को टुकडे करने वाला अतोडा जैसा है अतोडा सबस्त है है तोड़ा बोलते हैं ना हम लोग का वसा से मर्थुल बोलते हैं आ मर्थुल जर कोई मर्थुल है क्या है हैमर मर्थुल मर्थुल कौन सा वशा है साद्री साद्री वशा में मर्थुल अब इमें आखले जगा जाके पूछेगा बोलेगा उनको मर्थुल जैसा है तो आप लो को तुकडे तुकडे करने वाला हतोड़ा जैसा देखे अमारा राख दे कितने अभी पत्तर क्यों ना हो प्रभु वजन अपना अतोड़ा जैसा वजन से तोड़ तोड़ के उसको नरब कर दूँगा हालेलुया एशु की स्थुदी हो एशु को दन्यवाद हालेलुया देखो हमें शांदी देने के लिए एकी वजन काफी है यह नहीं समझना हम बहुत दिन इसा बैटेगा जबी हमेरा मन बर्यूरत नोगए नहीं है एकी वजन अमारा परिवारा में सुस्त लाने के लिए एक ही वजन काफी है हमारा सरा बीमारियों को हटाने के लिए एक ही वजन काफी है हमारा मन परिवर्तन करने के लिए हमारा सराब का जो आदत हटाने के लिए हमें पवित्र बनाने के लिए हमारा धर निकालने के लिए हमारे परिवर्वर में इतना आनद लाने के तीस बरसे में धेख के आ रहा हूं एक की वजन से प्रवो सब कुछ कर देते, इतना थाकत है वजन में हलेलूया चाहे कोई भी जात वाले हो क्यों नहीं हो, कोई भी दरम वाले हो यो प्रोटेस्टन वाले हो ये शुकी वानी अक्नी जैसी है अकनी, आगे, फायर है जला डालूँगा सब जो गंदगी को जला कर राख करूँगा हालेलुया बोलो जोर से बोलिये हलेलुया हलेलुया एक की वजन काफी है, बोलो और जोर से बोलो हालेलुया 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 सांधी देने वाला येशु आलेलुया सकती देने वाला येशु हालेलुया राजावों का राजा येशु आलेलुया प्रेबों का प्रेबों येशू